All of to the Fastrack Defence channel. In this video we are going to talk about Air Force result date. काफ़ी सारे कैंडिडेट व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे और कई सारे सोशल मीडिया पे मैसेज करके पूछ रहे थे कि जो AIRFORCE का 1 वाला जो एग्ज़ाम हुआ था 1 2021 इंटेक, इसका रिजल्ट कब आएगा और जो AIRFORCE 2 2021 का जो इंटेक होने वाला है इसका notification कब आएगा, फॉर्म फिलअप कब होगा। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स अभी भी रिजल्ट के इंतज़ार में बैठे हुए हैं और वो आने वाले एग्ज़ाम की तैयारी अच्छी तरह से नहीं कर पा रहे हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए ये इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। अभी अभी एक AIRFORCE के तरफ से एक अपडेट आया है regarding result of Air Force 1 2021 and examination of Air Force 2 2021। So इन सारी अब अपडेट को मैं आपके सामने इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। मैं अब अभी AIRFORCE का ऑफिशियल साइट ओपन कर लिया हूँ। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे अपीयर हो रहा होगा कि airmanselection.cdac.in/casb/। ये AIRFORCE XY group का ऑफिशियल साइट है। जैसे ही मैं इसको ओपन किया हूँ, आपको सबसे पहले आपको न्यूज़ के सेक्शन में आना है। जैसे ही आप इस न्यूज़ के सेक्शन में आएंगे तो आपको जो फर्स्ट नंबर पे जो न्यूज़ आ रहा होगा उसको एक बार रीड करना है। ये क्या है? Due to administrative reasons conduct of enrolment of airman for intake 2 2021 and declaration of result for star 1 2021 online examination are delayed. मतलब ये यहाँ पे बता रहा है कि एडमिनिस्ट्रेटिव कारण के वजह से जो 2021 का जो सेकेंड वाला एग्ज़ाम होने वाला था वो देरी हो रही है, डिले हो रही है। और जो result of Airforce 1 2021 intake का जो रिजल्ट आने वाला है ये भी एडमिनिस्ट्रेटिव कारणों की वजह से ही डिले हो रहा है। बाय the way मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि ये डिले क्यों हो रहा है, मतलब आखिरकार वो एडमिनिस्ट्रेटिव कारण क्या है, इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो सिंपली आप इस चैनल के प्लेलिस्ट पे जाएं, वहां पे ये वीडियो का लिंक अवेलेबल है, या उस वीडियो का लिंक मैंने इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप वहां से भी वॉच कर सकते हैं। वो आखिर वो एडमिनिस्ट्रेटिव कारण क्या है जिससे कि आपको एक तरह से सुकून मिल सके और आगे आने वाले जो एग्ज़ाम्स हैं, जैसे कि बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने एनडीए का भी फॉर्म फिलअप किया होगा। सो जो एनडीए 1 2022 का जो एग्ज़ाम आने वाला है उसका notification 22 दिसंबर को आएगा और एग्ज़ाम 10 अप्रैल को होगा। तो आप अभी से एनडीए एग्ज़ाम की तैयारी करना स्टार्ट कर दें, आप इस रिजल्ट की चिंता में अपना टाइम वेस्ट ना करें। सो सिमिलरली मैं आपको आगे भी पढ़कर बताना चाहता हूं कि candidates are advised to keep checking their mail and CASB web portal regularly for the latest update. ये आपको 1 दिसंबर 2021 को आप अपडेट किया था। 1 दिसंबर मतलब जस्ट 2 दिन पहले, before 2 days only it was updated. आपको क्या करना है, आपको सिंपली जिस मेल से आप AIRFORCE एग्जाम का फॉर्म अप फिलअप किए थे वो मेल आपको रेगुलरली चेकअप करना है। और CASB मतलब ये जो एयरमैन का ऑफिशियल साइट है, इस पर आपको रेगुलरली अपना वेब पोर्टल ओपन करके वहाँ पे चेक करते रहना है कि आखिरकार नया नया अपडेट क्या आ रहा है। जैसे ही रिजल्ट आएगा आपको आपके ईमेल या फिर वेब पोर्टल के माध्यम से आपको इसकी जानकारी दी जाएगी। सिमिलरली अगर हम बात करें अगले न्यूज़ के बारे में, तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, अगले न्यूज़ का है due to administrative reason unprecedented situation owing to the COVID-19। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला रीजन है रिजल्ट को लेकर। Due to administrative reason declaration of the star 1 2021 examination, मतलब जो AIRFORCE का 1 2021 का जो एग्जाम हुआ था, और यहाँ पे एग्जाम डेट भी दिया हुआ है जो कि 12 जुलाई 2021 से लेके 18 जुलाई 2021 के बीच हुआ था, वो अभी डिलेड है। Candidates are advised to keep checking their mails and CASB web portal regularly for their update. आपको सिंपली क्या करना है, आपको अपना मेल चेक करना है, आपको अपना वेब पोर्टल चेक करना है, वहीं पे आपको रिजल्ट की कंप्लीट जानकारी दी जाएगी जिसके माध्यम से आप अपडेट हो सकेंगे। सो सिमिलरली अगर if you are preparing for NDA 1 2022, you can simply subscribe to the channel and like the video. And by the way मैं आपको बताना चाहता हूँ कि I have already made a lot of videos of current affairs and mathematics trick for Air Force, Navy and NDA important. You can watch all the mathematics shortcut. The solution for all this is there in just 2 seconds, 3 seconds. So you can watch all the shortcuts. So once again, this was the end of the video. I hope you enjoyed the video. If you have any other doubt regarding any other thing, you can put your thoughts in the comment section. I will reply to all your doubts. This was the end. Thank you friends for tuning till the end. Thank you. Jai Hind.